हाई फ्रेंड्स मैं कलपना आप सभी का स्वागत करती हूं सान्या गार्णिंग चैनल में आज हम बात करेंगे इस प्लांट के बारे में यह हमारा सिनेमन बैसल प्लांट यह बैसल प्लांट की एक वराइटी है जिस तरह से तुलसी और एस्टीविया बैसल प्लांट की वराइटी है उसी तरह से सिनेमन बैसल भी बैसल प्लांट की एक वराइटी है तो आज हम इसी पौदे की के बारे में बात करेंगे कि हम किस तरह से सिनेमन बैसल प्लांट की केर कर सकते हैं सबसे पहले हम बात करेंगे इसके लिए सौइल प्र का डालेंगे वह सहल इसके लिए best होती है सभी को mix कर दीजिए all well written pot में लगा दीजिए तो ये बहुत ही अच्छ से गरो करेगा ये plant हमारा सीर्ट से भी गरो हो जाता असानी से और ये cutting से भी बहुत ही असानी से गरो हो जाता है ये देखिए ये इसके सीट जहां पर इसके सीट निकलते वही पर यह चोटे-चोटे से वाइड कलरategे फलावर्पी निकलते हैं यह प्लांट देखने में भहात ही ख Planning लगता है यह देख चोटे-चोटे फ्लावर्प साच करने में भहात ही खुब सूरत लगते हैं ये cutting से भी बहुत easily grow हो जाता है और seeds से भी बहुत easily grow हो जाता है इसके जो seeds से अपने आप ही जब mature हो जाएंगे तो गिर जाएंगे और फिर बारिश के मौसम में चोटे-चोटे इसके plants निकल जाते हैं आप उन plants को रखना चाहें तो उसे आप next pot में shift कर दीजिए तो इसके फि फाद करते हैं इसे हमें किस तरह से देना है तो जिस सभी पादों को पानी देते time हमें उसकी soil को touch करके चेक कर लेना चाहिए कि वो मॉइस्ज है कि नहीं gospod consider वह कि अर्फ हमें देना हो तो पहले इससकी soil को touch कर लिज़े और इसकी जो सॉयल है वह हमेशा गीली रहेगी और यह पौधा खराब हो जाएगा गर्मी के दिनों में आप इसे रेगुलर वाटरिंग कर सकते हैं विंटर्स के डेस्ट में आपको इसे रेगुलर वाटरिंग नहीं करनी है आप इसे जब इसकी सॉयल ड्राइ हो जाए तभी इस ग्रो होता है यह प्लांट एक हर्प्स के रूप में भी यूज होता है इसकी जो लीफ्स होती है उसकी स्मेल बिल्कुल तुलसी प्लांट के जो लीफ्स होती है उसी की तरह इसकी भी स्मेल होती है और यह टेस्ट में लेमन ग्रास के ही टेस्ट की तरह होता है और इसको हम तो है ही आप इस खुबसूरत प्लांट को अपने घर में लाइए और आज का मेरा वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत बूलिएगा थैंक यू